जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 19 दिसंबर 2020। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डेली Currentaffairs जो कि आपके आने वाले सभी एग्ज़ामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगामी एग्ज़ाम रेलवे एनटीपीसी के लिए डेली के Currentaffairs मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाले हैं। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं जो कि रहेगा आपके लिए एक साल का और कवर करवाएगा आपके आने गवर्नमेंट का हो या फिर सेंटर गवर्नमेंट का। आप इसमें अपनी तैयारी बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी आप अपना श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, हाल ही में अमेरिका ने किस देश के प्रति सख्त रुख दिखाते हुए करेंसी मैनिपुलेटर्स यानी मुद्रा में हेरफेर करने वाले देशों की निगरानी सूची में डाल दिया है? तो ऐसा कौन सा देश है जिसके प्रति अमेरिका ने जो है वो एक सख्त कदम उठाया है करेंसी मैनिपुलेशन से रिलेटेड? तो उस देश का नाम है भारत। तो उसको जो है वो निगरानी सूची में डाल दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल मंत्रालय ने किस समिति पर लगा बैन तुरंत प्रभाव से हटा दिया है? तो जो हमारी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है उसने किसके ऊपर जो एक बैन लगाया था उसको अभी हाल में ही हटाया है, तो वो है भारतीय पैरालंपिक समिति। ऑप्शन सी जो है ये इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन जिसको डीआरडीओ के नाम से जाना जाता है, उसने स्वदेशी तरीके से विकसित निम्न में से किस मिसाइल का ओडिशा के बालासोर तट से सफल किया है? जो हमारी एक मिसाइल है उसका डीआरडीओ ने ओडिशा से सफल परीक्षण किया है और उम्मीद है कि जल्दी ही ये भारतीय सेना में साथ देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने भारत में विकास कार्यों की सहायता के लिए मकसद से 80 करोड़ डॉलर से अधिक की लागत वाली कितनी परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो भारत ने विकास कार्यों के लिए विश्व बैंक से जो है वो 80 करोड़ डॉलर से बनने वाली लागतों लागत से बनने वाली परियोजनाओं को जो है वो मंजूरी दी है और टोटल जो परियोजनाएं हैं वो हमारी हैं मुख्य रूप से चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की तरफ से जारी मानव विकास सूचकांक में भारत निम्न में से कौन से स्थान पर पहुंच गया है? तो ये हमारा भारत जो है ये पहुंच गया है 131 नंबर के ऊपर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एचपी, एलाइड और एचएस लेवल की परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका दिस वन। नेक्स्ट वन है, किस राज्य सरकार ने राज्य के रियल एस्टेट निर्माण कानूनों में एक रूपता लाने और मजबूत बनाने हेतु यूनिफाइड डेवलपमेंट कंट्रोल एवं प्रमोशन रेगुलेंस को मंजूरी दी है, मतलब कि U D C P R को मंजूरी दी है। तो ऐसा कौन सा राज्य है? तो उस राज्य का नाम है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व टेस्ट ऑलराउंडर एरिक फ्रीमैन का 76 साल की उम्र में निधन हो गया? तो ऑस्ट्रेलिया के ये पूर्व टेस्ट ऑलराउंडर थे जिनका हाल ही में 76 की एज में जो है वो निधन हुआ है। लास्ट क्वेश्चन है, किस देश का चांग ई फाइव यान चंद्रमा की सतह से पत्थर और मिट्टी के नमूने लेकर पृथ्वी पर लौट आया है? तो काफ़ी टाइम पहले जो है वो चाइना की तरफ से एक यान भेजा गया था चंद्रमा के ऊपर, जो कि पता कर, करेगा पत्थर और मिट्टी के नमूने। तो अभी जो है वो एक हमारा यान लौटा है चाइना का चांग ई फाइव, जिसने चंद्रमा की सतह से पत्थर और मिट्टी के नमूने जो हैं वो लेकर आया है। तो उसकी जो है उसका जो है वो अध्ययन अभी तक चला है। तो चाइना की तरफ से जो है वो चांग यी यान चंद्रमा पर भेजा गया था, जो कि हाल ही में पृथ्वी पर लौट कर आया है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको मिलेंगी डेली Currentaffairs की पीडीएफ्स और साथ में free of cost study material. तो व्हाट्सएप का लिंक जो है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा श्योर बैच स्टार्ट हो चुका है सी एच एस एल और एम टी एस का, सो जल्दी से जल्दी आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं। हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट है, जो कि आपके लिए रहेगा मिशन 2021। सो जल्दी से जल्दी आप हमारा Vijaypath Defence Education में अपना एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।